अब यीशु मसीह का आना बहुत निकट है। उन चिन्हों को देखकर, उन चिन्हों के बारे में सुनकर हम ये समझ सकते हैं कि अब यीशु मसीह का आना बहुत जल्दी है, बहुत निकट है।
बातें प्रभु तूने अपने दूसरे आगमन के विषय में कही हैं पिता, जब वो होते हुए देखें प्रभु, उस बात के लिए हर एक जन तैयारी में रह सके पिता परमेश्वर।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer center में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
आइए हम आगे सेशन की ओर चलेंगे और जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग सीख रहे हैं क्या, किंगडम ऑफ गॉड, परमेश्वर के राज्य के बारे में। और जितना मैं समझ रखता हूं उतना मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं परमेश्वर के राज्य के बारे में, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक मसीह व्यक्ति के लिए, एक मसीह विश्वासी के लिए परमेश्वर के राज्य के बारे में जानकारी रखना, उसको समझना, उसको सीखना, उसका नॉलेज रखना, ये हम सब लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो आज हम चलेंगे आगे और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह कब आएंगे, है ना। बहुत सी बातें इस विषय पर होती हैं कि प्रभु यीशु मसीह कब आएंगे। और जब से यीशु मसीह स्वर्ग उठा लिए गए तब से लेकर हर एक व्यक्ति जो उनके पीछे चला, 2000 सालों से हर एक व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह के आने का इंतजार कर रहा है। तो यह जानना हमारे लिए जरूरी है कि यीशु मसीह कब आएंगे, कब आएंगे यीशु मसीह, दोबारा आएंगे भी कि नहीं आएंगे, या फिर क्यों आएंगे, कैसे आएंगे। इन सब बातों पर हम लोग आने वाले दिनों में भी चर्चा करते रहेंगे। तो यीशु मसीह कब आएंगे? क्या सच में यीशु मसीह आएंगे? क्या बाइबल कहती है इस विषय में कि यीशु मसीह दोबारा आएंगे? एक बार तो आ चुके हैं, क्या वास्तव में दोबारा आएंगे? इस विषय को जानने के लिए हम लोग कुछ वचनों को निकालेंगे और कब यीशु मसीह आएंगे उस बात को समझने के लिए भी कुछ वचनों को हम लोग स्टडी करेंगे। मेरे साथ में निकाल लेंगे प्रेरितों की किताब उसका एक अध्याय और ग्यारह पद।
और उसने कहा, हे गलीली पुरुषों, तुम क्यों खड़े आकाश की ओर देख रहे हो?
हम्म, हम्म, किसने कहा? स्वर्गदूत ने यीशु मसीह के चेलों से कहा। क्या कहा? कि तुम क्यों आकाश की तरफ देख रहे हो? क्यों देख रहे थे वो लोग? क्योंकि उस समय यीशु मसीह स्वर्ग उठा लिए जा रहे थे। यीशु मसीह स्वर्ग जा रहे थे, उनके आंखों से यीशु मसीह ओझल हो गए। इसलिए वे ताक रहे हैं, अरे अभी तो प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ में थे, अभी अभी ये कहाँ चले गए, कहाँ गायब हो गए। तब स्वर्गदूत आया और स्वर्गदूत ने उनसे कहा कि तुम क्यों आकाश की तरफ, क्यों आसमान की तरफ ताक रहे हो? आगे,
यही यीशु जो तुम्हारे पास से स्वर्ग पर उठा लिया गया है,
हाँ, जो तुम्हारे पास से स्वर्ग में उठा लिया गया, यही यीशु जो तुम्हारे साथ में 3 सालों तक रहा, यही यीशु जो मुर्दों में से जी उठा और 40 दिनों तक तुम्हारे साथ में रहा, यही यीशु
जिस रीति से तुमने उसे स्वर्ग को जाते देखा है,
जिस तरीके से तुमने उसे जाते देखा
उसी रीति से वह फिर आएगा।
उसी रीति से वो फिर से आएगा। ये वचन हमें बताता है कि यीशु मसीह का दोबारा आगमन होगा। ये किसी व्यक्ति ने नहीं कहा, ये स्वयं परमेश्वर के दूत ने इस बात को चेलों पर प्रकट किया। और हम बहुत सारी भविष्यवाणियां इस विषय में पढ़ते हैं कि जिस प्रकार से तुम यीशु को स्वर्ग जाते हुए देख रहे हो, उसी प्रकार से यीशु फिर से इस धरती पर आए। अब क्यों आएंगे, कैसे आएंगे, इस पर हम आने वाले दिनों में चर्चा करेंगे। लेकिन इस बात को हमारे लिए, हमारे लिए समझना बहुत जरूरी है कि निश्चय यीशु मसीह का आना होगा। यह नहीं होगा कि यीशु मसीह आएंगे ही नहीं, उनका आना जरूरी है और वो होगा ही होगा 100%, क्योंकि बाइबल का वचन कोई भी झूठा नहीं है। और यहां पर दूत ने कहा कि यीशु मसीह ऐसे ही फिर से दिखाई देंगे, फिर से आएंगे। अब सवाल ये उठता है कि कब यीशु मसीह आएंगे? आएंगे तो सही, लेकिन कब यीशु मसीह आएंगे? इस विषय में बहुत सारे लोग भविष्यवाणी करते हैं कि भाई 2011 में आएंगे, एक बार हुई थी भविष्यवाणी इस विषय में, या फिर कुछ लोग सोचते हैं कि 2040 में आएंगे, लेकिन हमें भी नहीं पता यीशु मसीह कब आएंगे और किसी को नहीं पता, कोई नहीं कह सकता एग्जैक्ट इस दिन यीशु मसीह आएंगे। क्यों नहीं कह सकता? एक वचन मेरे साथ में निकाल लेंगे, मत्ती रचित सुसमाचार उसका 24 अध्याय और 36 पद।
और उस घड़ी के विषय में कोई नहीं जानता,
हम्म, यस, उस दिन और उस घड़ी के विषय में किसी को नहीं पता, कोई भी नहीं जानता। आगे, हम्म, हम्म,
न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परंतु केवल पिता।
यहां तक कि यीशु मसीह स्वयं के लिए कहते हैं कि पुत्र भी उस घड़ी को नहीं जानता, उस टाइम को नहीं जानता है। न कोई स्वर्गदूत इस घड़ी को नहीं जानता कि मेरा आगमन कब होगा, किस दिन होगा।
ये केवल और केवल कौन जानता है? पिता जानता है कि कब मेरा दोबारा आगमन होगा। इस बात के विषय में केवल परमेश्वर जानते हैं। एक और वचन मरकुस तेरह बत्तीस।
उस दिन या उस घड़ी के विषय में कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परंतु केवल पिता।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, मरकुस भी इस बात को लिखता है कि कोई नहीं जानता उस दिन के विषय में जिस दिन यीशु मसीह का आना होगा। उस दिन के विषय में कोई नहीं जानता, किसी को उसके विषय में कुछ जानकारी नहीं है सिवाय परमेश्वर के। लेकिन यीशु का आना होगा, अवश्य होगा। एक वचन मेरे साथ निकाल लेंगे, प्रकाशित वाक्य उसका बाईस अध्याय और बीस पद।
जो इन बातों की गवाही देता है वो यह कहता है, हाँ मैं शीघ्र आने वाला हूँ।
हम्म, हम्म। वो कहता है कि मैं शीघ्र आने वाला हूँ, बहुत जल्दी मैं आने वाला हूँ। लेकिन बहुत सारे लोग सोचते हैं जल्दी कहाँ, यहाँ तो दो हज़ार साल हो गए यीशु मसीह को स्वर्ग जाए हुए तो दो हज़ार साल हो गए, अभी तक यीशु मसीह नहीं आया और यीशु मसीह कह रहा है कि मैं जल्दी आने वाला हूँ। वो इसलिए क्योंकि हमारे समय में और परमेश्वर के समय में बहुत अंतर है। वो अपने हिसाब से कह रहे हैं, अपने समय के अनुसार कह रहे हैं कि मैं बहुत शीघ्र क्या हूँ, आने वाला हूँ। हो सकता है हमारे लिए वो थोड़ा लंबे साल हों, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है स्पष्ट रीति से कि मेरा आना क्या है, शीघ्र है, बहुत जल्दी है, बहुत निकट है। तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि कब यीशु मसीह आएँगे, या फिर हमारे जीवन काल में यीशु मसीह आएँगे या फिर हमारे जीवन काल में नहीं आएँगे? इस बात को कोई नहीं जानता। लेकिन कुछ चिन्ह यीशु मसीह ने बताए उसके आगमन से पहले। कुछ चीजें होंगी, कुछ चिन्ह दिखाई देंगे। उन चिन्हों के आधार पर हम कह सकते हैं कि अब यीशु मसीह का आना बहुत निकट है। अब यीशु मसीह का आना बहुत निकट है। उन चिन्हों को देखकर, उन चिन्हों के बारे में सुनकर हम ये समझ सकते हैं कि अब यीशु मसीह का आना बहुत जल्दी है, बहुत निकट है। हो सकता है हमारे जीवन काल में यीशु मसीह इस धरती पर आ जाए। तो वो चिन्ह, उन चिन्हों के बारे में हम लोग देखेंगे। अगर आप मेरे साथ में निकालेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका चौबीस अध्याय चार पद से यदि हम लोग पढ़ेंगे, एक एक पद करके पढ़ते रहेंगे।
यीशु ने उसको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुम्हें ना भरमाने पाए।
हम्म, हम्म। सावधान रहना अपने चेलों से कहा यीशु मसीह ने। जब यीशु मसीह के चेलों ने यीशु मसीह से पूछा कि प्रभु तेरा आगमन कब होगा, हमने तो सोचा था कि तू राज्य को स्थापित करेगा इसी समय, लेकिन आप तो कह रहे हैं कि आप चले जाएँगे, आप तीसरे दिन मुर्दों में से उठेंगे और चले जाएँगे, तो फिर कब यीशु आपका आगमन होगा?
तब यीशु मसीह उन्हें कुछ चीजों के विषय में बताते हैं, कुछ चिन्हों के विषय में आते हैं, बताते हैं कि मेरा दोबारा आगमन कब होगा, तुम पहचान जाना। आगे,
क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे जो मेरे नाम से आकर कहेंगे मैं मसीह हूं।
हाँ हाँ, यस, जब ऐसा समय इस धरती पर आ जाए, जब लोग स्वयं अपने आप को ही मसीह बताने लगे, तब समझ जाना कि मेरा आगमन क्या है, निकट है। तब इस बात को समझ जाना कि मेरा आगमन बहुत जल्दी है, बहुत निकट है। और आज आप लोग समझ रहे हैं, आज आप लोग देख भी रहे हैं कि बहुत सारे लोग अपने आप को मसीह बताते हैं। जी
तुम लड़ाइयों और लड़ाइयों की चर्चा सुनोगे तो घबरा न जाना।
जी। दूसरी बात प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि तुम क्या सुनोगे?
लड़ाइयों,
लड़ाइयों की चर्चा सुनोगे। लड़ाइयां तो हमेशा से होती रही हैं, लेकिन उस समय तुम कुछ ज्यादा लड़ाइयों की बात को सुनोगे। बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाइयां होंगी, उन युद्धों के विषय में तुम बातों को सुनोगे, तब तुम समझ जाना कि मेरा आगमन बहुत जल्दी है, बहुत निकट है। नेक्स्ट।
परंतु उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाति पर जाति और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा और जगह जगह अकाल पड़ेंगे और भूकंप होंगे।
हाँ, हम्म, हम्म। परंतु उस समय अंत नहीं आएगा। युद्ध होंगे, लेकिन क्या नहीं होगा?
राज्य पर राज्य
अंत नहीं होगा। राज्य राज्य पर लड़ाई करेंगे, धर्म धर्म पर लड़ाई करेगा, जाति जाति पर रा-, अ, लड़ाई करेंगे, देश देश पर लड़ाई करेंगे, लेकिन उस समय अंत नहीं आएगा। उस समय भी वो चिन्ह है कि मेरे आने से पहले ये सब बातें होंगी। क्या होंगे फिर?
अकाल पड़ेंगे,
अकाल पड़ेंगे, जब पानी नहीं रहेगा, लोगों को पीने के लिए पानी नहीं मिलेगा, अकाल पड़ेंगे, भूखमरी होगी, खाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा, ऐसा समय आएगा।
भूकंप
और भूकंप होंगे, बहुत सारी बीमारियां फैलेंगी।
होंगे।
जैसे अभी हमने महामारी के विषय में सुना, कोविड, ऐसी बहुत सारी महामारियां मेरे आने से पहले फैलेंगी। लोगों के पास भोजन नहीं होगा, पानी नहीं होगा, ऐसा अकाल पड़ेगा। अर्थक्वेक होंगे, भूकंप होंगे बहुत सारे। और जब तुम इनकी चर्चा सुनो, जब तुम इनके विषय में सुनो, तो सावधान हो जाना, आगाह हो जाना कि मेरा आना क्या होगा, बहुत जल्दी होगा, उनके तुरंत बाद मेरा आना हो जाएगा। और आगे क्या लिखा है जी?
ये सब बातें पीड़ाओं का आरंभ होगी।
हाँ, ये तो केवल क्या होगी, शुरुआत ऐसा जब होगा तो वो केवल शुरुआत होगी। अच्छा, आपको डरने की जरूरत नहीं है, डरना मत कि कितनी पीड़ाएं, कितने दुख आएंगे, वो हमारे लिए नहीं है। उन बातों को हम आने वाले दिनों में सीखेंगे। एक मसीह विश्वासी के लिए नहीं है। वो जो दुख पड़ेगा, वो जो पीड़ाएं होंगी, हम उनसे पार निकल जाएंगे, हमारी नैया पार हो जाएगी। है ना खुशी की खबर? इसलिए दुखी मत होना अभी, ठीक है? ध्यान से सुनना, लेकिन दुखी नहीं होना कि कहीं मेरा क्या हाल होगा। आपका बहुत अच्छा हाल होगा, ठीक है? आप बहुत अच्छे तरीके से प्रभु के साथ में राज्य करेंगे, इसलिए निराश नहीं होना। लेकिन ये चिन्ह है और ये पीड़ाओं का आरंभ होगा, उन दुखों का आरंभ होगा। नेक्स्ट।
तब वे कलेश देने के लिए तुम्हें पकड़वाएंगे
जी,
और तुम्हें मार डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर रखेंगे।
तुमसे बैर रखेंगे। उन दिनों में क्या होगा कि जो प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग हैं, उन्हें विरोधी लोग, अन्य लोग जो मसीह को नहीं जानते, वे उन पर मुकदमा करेंगे, वो उन्हें जेल खानों में डालेंगे, वो उन्हें मारेंगे, पीटेंगे। यीशु के नाम के कारण उन्हें सताया जाएगा। और जो आज हम अपने आसपास में देख रहे हैं कि ऐसा होना शुरू हो गया है और पहले से भी होता आ रहा है, लेकिन यीशु मसीह उस समय की बात कर रहे हैं जब ये अपनी चरम सीमा पर होगा, बहुत अधिक ये सताव बढ़ जाएगा, तब तुम समझ लेना कि मेरा आना निकट है। जब सताव आएगा तब तुम्हें डरने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि तुम्हारे विश्वास को मजबूत होना है कि अब यीशु मसीह का आना क्या है, निकट है। आगे क्या लिखा?
तब बहुत से ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से बैर रखेंगे।
हम्म, हाँ, ऐसे समय में बहुत से लोग क्या करेंगे, ठोकर खा जाएंगे।
और
जो मसीह यीशु के पीछे चलने वाले लोग हैं, जिनकी नींव मजबूत नहीं है, वे एक दूसरे को पकड़वाने का काम भी करेंगे। जैसे यहूदा ने यीशु मसीह को पकड़वा दिया, ऐसे ही मसीह लोगों में से भी होंगे लोग जो एक दूसरे को पकड़वा देंगे। आगे,
बहुत से झूठे भविष्यवक्ता उठ खड़े होंगे और बहुतों को भरमाएंगे।
हम्म, हाँ, बहुत सारे झूठे भविष्यवक्ता भी खड़े होंगे जो झूठी झूठी शिक्षाओं को देंगे। जो झूठी शिक्षा का क्या मतलब, मसीह के वचन के खिलाफ, जो बाइबल है उसके खिलाफ में जो शिक्षा दे रहे हैं। अक्सर हम लोग देखते हैं कि एक पादरी दूसरे पादरी को कहते हैं कि क्या है, झूठे भविष्यवक्ता। नहीं, हर एक झूठा भविष्यवक्ता नहीं है।
जो परमेश्वर की शिक्षा के विरोध में बातें कर रहा है वो झूठा भविष्यवक्ता है, ठीक है ना। बाकी सब क्या है? प्रभु के लोग हैं। जो परमेश्वर की शिक्षा के विरोध में बोल रहा है, भविष्यवाणी कर रहा है, उसके अगेंस्ट में काम कर रहा है, वो झूठा भविष्यवक्ता है। और वो कहता है कि मैं यीशु का हूं, तो वो झूठी बातें करता है, ठीक है। लेकिन जितने भी मसीह भाई बहन हैं जो बाइबल पढ़ते हैं, बाइबल के पीछे चलते हैं, उसके सिद्धांतों को फॉलो करते हैं, वो झूठे प्रचारक नहीं है, वो सच्चे प्रचारक हैं। यदि वो यीशु का प्रचार कर रहे हैं तो वो सच्चे प्रचारक हैं। इसलिए एक दूसरे को कभी भी झूठा प्रचारक न समझे, ना ही कभी बोले, ठीक है। वो न्याय करना परमेश्वर का काम है कि कौन झूठा होगा कौन सच्चा होगा। लेकिन यीशु कह रहे हैं कि जब तुम ऐसे लोगों को बढ़ते हुए देखो तब समझ जाना कि मेरा आना बहुत निकट है। आगे,
अधर्म के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा पड़ जाएगा।
हाँ, अधर्म क्या होगा? बढ़ जाएगा, न्याय नहीं रहेगा, मॉरल जो वैल्यूज हैं वो खत्म हो जाएंगी, अधर्म, गलत काम, गलत बातों को बढ़ावा मिलेगा। ऐसे समय में जो मसीह लोग भी होंगे उनका प्रेम भी ठंडा हो जाएगा, वहां भी लड़ाई झगड़े होने शुरू हो जाएंगे, उनके जो मॉरल वैल्यूज हैं वो भी क्या हो जाएंगे? समाप्त हो जाएंगे। ऐसे समय में तुम समझ जाना कि प्रभु यीशु का आना बहुत निकट है। जब तुम इन बातों को देखो, जब तुम इन बातों को ऑब्जर्व करो, ना केवल ऐसा नहीं कि केवल आपने अपनी कलीसिया में देखा कि भाई दो लोग लड़ रहे हैं तो इसका मतलब नहीं, यीशु पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं। जब दुनिया में तुम ऐसी चीजों को होते हुए देखो तब तुम समझ जाना कि मेरा आना क्या है, बहुत निकट है। आगे,
परंतु जो अंत तक धीरज धरेगा उसी का उद्धार होगा।
हम्म जी, परंतु इन सब बातों को देखते हुए, इन सब बातों के विषय सुनते हुए, इन सब बातों में भी जो धीरज रखेगा उद्धार उसी का होगा। नेक्स्ट वचन।
और राज्य का यह सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो, तब अंत आ जाएगा।
हम्म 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 तब अंत आ जाए। उससे पहले क्या होगा? राज्य का सुसमाचार, जिस राज्य के बारे में हम लोग बातचीत कर रहे हैं, सीख रहे हैं, जब वो सुसमाचार दुनिया के हर एक व्यक्ति तक पहुंच जाएगा और उन पर गवाही होगी, तब अंत आ जाएगा। और आप जानते हैं आज की डेट में सुसमाचार बहुत तेजी से फैल रहा है।
सोशल मीडिया के माध्यम से बहुत तेजी से मैं सोचता हूं कि हर एक व्यक्ति के कानों में अब ये बात पहुंच चुकी है कि यीशु परमेश्वर है, यीशु भी कोई है, वो आया था, वो क्रूस पर चढ़ा था और वो मुर्दों में से जी उठा था और वो स्वर्ग चला गया है और वो आने वाला है। मैं सोचता हूं कि इस बात को हर एक व्यक्ति ने अब सुन लिया है। बहुत ही कम लोग होंगे जिनके पास अभी ये सूचना नहीं पहुंची होगी, नहीं तो अधिकतर लोगों के पास वो सुसमाचार, वो गुड न्यूज कि एक उद्धारकर्ता हमारे लिए जन्मा है, वो सबके पास पहुंच चुकी है कि परमेश्वर का राज्य निकट है, वो आने वाला है अपने राज्य को स्थापित करने के लिए। मैं सोचता हूं कि लगभग लगभग लोगों के पास पहुंच चुकी है और जिनके पास नहीं पहुंची है, अब ऐसा समय आने वाला है जब बहुत तेजी से ये राज्य का सुसमाचार हर एक व्यक्ति तक पहुंच जाएगा। और तब यीशु मसीह कहते हैं कि तब अंत, उससे पहले नहीं होगा। तो हम अंत के बिल्कुल करीब हैं क्योंकि सुसमाचार बहुत तेजी से फैल रहा है और इन सब बातों को जिनके विषय में हमने पढ़ा है, हम धीरे-धीरे इन बातों को होते हुए देख रहे हैं इस दुनिया में। इसका मतलब यीशु मसीह का आना बहुत ही निकट, बहुत ही जल्दी है। आगे अगर वचन पढ़ेंगे तो लिखा है कि जैसे एक गर्भवती स्त्री होती है और बच्चा पैदा होने से पहले उसे बहुत पीड़ा और बहुत दर्द का एहसास होता है, वो महसूस करती है, उससे उसे गुजर के जाना पड़ता है। उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं कि वैसे ही ये पीड़ाओं का आरंभ होगा, जैसे एक स्त्री को दर्द होता है, पीड़ा होती है, वैसे ही मेरा आगमन से पहले वो पीड़ा होगी, वो दुख आएंगे, वो दर्द होगा। ऐसी भूकंप, भूखमरी, महामारियां, ये सब इस दुनिया में फैलेंगी, लड़ाई झगड़े ये सब होंगे, प्रेम ठंडा हो जाएगा, मॉरल वैल्यूज चले जाएंगे, अधर्म फैल जाएगा। तब तुम समझ जाना कि अब मेरा आना बहुत ही निकट है। और जब प-, बच्चा पैदा हो जाता है तो सब कुछ शांत हो जाता है। एक स्त्री उस दर्द को भूल जाती है और सब कुछ शांत, सब कुछ अच्छा। और एक नया इंसान जब इस धरती पर आता है तो सब खुश हो जाते हैं, सब लोग पार्टी करते हैं, आनंद मनाते हैं। ऐसे प्रभु यीशु मसीह का आना होगा। जब यीशु मसीह आएंगे उसके बाद सब कुछ शांत हो जाएगा, सब कुछ अच्छा हो जाएगा और सब लोग आनंद करेंगे। तो मैं ऐसा करता हूं कि आप समझे होंगे कि यीशु मसीह का आना कब होगा। डेट तो किसी को नहीं पता, महीना भी किसी को नहीं पता, साल भी किसी को नहीं पता, लेकिन ये सबको पता होना चाहिए कि निकट है यीशु मसीह का आना। क्या है? बहुत निकट है, क्योंकि उसने जो चिन्ह बताए थे वो पूरे हो रहे हैं, वो पूरे हो रहे हैं और कुछ तो हो भी चुके हैं।
और राज्य का सुसमाचार फैल रहा है और बहुत तेजी से फैल रहा है। और मैं सोचता हूं कि यीशु मसीह हमारी जनरेशन में आ जाएंगे, क्योंकि बहुत तेजी से प्रभु के राज्य का सुसमाचार फैल रहा है और ये सब चीजें होती जा रही हैं। तो इसलिए आपको और मुझे क्या करना है? प्रार्थना करना है। प्रभु के आगमन के लिए आपको और मुझे प्रार्थना करना है। उसके राज्य के स्थापित होने के लिए आपको और मुझे प्रार्थना करना है। अब कैसे यीशु मसीह आएंगे, क्यों वो आएंगे, इन विषयों पर हम आने वाले दिनों में बातचीत करेंगे। अभी केवल हमने ये सीखा कि कब आएंगे, ये चिन्ह है कि कब यीशु मसीह का आगमन होगा। सो प्रभु आपको इन वचनों के द्वारा बहुत आशीष दे और आप भी खुद और स्टडी करें इन विषयों पर, ताकि और गहराई से हम लोग सीख सकें। सो प्रभु आपको आशीष दे। Thank you.
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सो, हम परमेश्वर का बहुत धन्यवाद करते हैं कि जैसे कि हम सीख रहे हैं किंगडम ऑफ गॉड के ऊपर और यीशु मसीह कब आएंगे ये हम सब जान चुके हैं। सो, इस बात के लिए प्रभु का धन्यवाद है। और ये समय होगा जब हम सब मिलकर उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करेंगे जो दिन रात हमें सुनते हैं और परमेश्वर पर विश्वास कर रहे हैं, परेशानियों में हैं, समस्याओं में हैं, तो उनके लिए हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे ताकि परमेश्वर अपने आप को उन पर जाहिर करे। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं पिता। हम आपका आदर और सम्मान करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं। आपका धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे मध्य उपस्थित हैं पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु हम तेरे पुत्र के लिए और पवित्र आत्मा के लिए प्रभु, जो सहायक के रूप में तूने हर एक विश्वासी को दिया है परमेश्वर। जिस दिन प्रभु उस, उन्होंने तेरे नाम पर विश्वास किया, उसी दिन प्रभु तूने अपना सहायक उन्हें दे दिया प्रभु, ताकि जब तू आए तो तेरे लोगों को प्रभु तेरा आत्मा तैयार कर सके। प्यारे परमेश्वर, मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु इस पल के लिए, इस समय के लिए प्रभु, जब आपने अपने राज्य के बारे में प्रभु हमें बताया प्रभु कि आप आएँगे मेरे पिता। आपका दूसरा आगमन प्रभु तय हुआ है परमेश्वर। हमने वचन में इस बात को सुना प्रभु जी, और क्या चिन्ह है प्रभु, उन चिन्हों के बारे में भी प्रभु हमने जाना प्रभु। हम प्रार्थना करते प्रभु यीशु मसीह, हम मिलकर पूरी टीम प्रभु तेरे लोगों के लिए प्रार्थना करते प्यारे प्रभु यीशु कि प्रभु जितने लोगों ने तेरे नाम को सुना है परमेश्वर पिता, उन्हें इस समय में प्रभु और तेरा आत्मा मजबूत करे पिता। विश्वास में, वचन में और प्रार्थना में तेरा आत्मा उन्हें और ज्यादा स्ट्रांग करे परमेश्वर पिता। उनका विश्वास परमेश्वर पिता तेरे वचन से पिता और बढ़ने पाए पिता परमेश्वर, ताकि प्रभु जब वो चिन्ह, जो बातें प्रभु तूने अपने दूसरे आगमन के विषय में कही है पिता, जब वो होते हुए देखें तो वो डरने ना पाए पिता परमेश्वर, घबराने ना पाए पिता परमेश्वर, वरन प्रभु उस बात के लिए हर एक जन तैयारी में रह सके पिता परमेश्वर। प्रभु वो अलर्ट रह सके पिता परमेश्वर प्रभु जी, और विश्वास में स्थिर रह सके पिता, ताकि कोई भी भरमाने वाली बातें उन्हें ना भरमा सके प्यारे प्रभु यीशु। इस समय प्रभु आप अपने लोगों को परिपक्व करें मेरे पिता परमेश्वर प्रभु जी। प्रार्थना है परमेश्वर इस समय जितने लोग परमेश्वर पिता प्रभु अभी तेरे वचन को हल्के में लेते हैं पिता, आपसे प्रार्थना है कि वो तेरे वचन के मेडिटेट करने वाले हों पिता परमेश्वर, वचन के रहस्यों को समझने वाले हो सके, और ये बातें प्रभु तेरे पवित्र आत्मा के द्वारा होने पाएगी परमेश्वर पिता। क्योंकि जब प्रभु हम देखते हैं प्रभु कि जब तेरा आत्मा तेरी बातों को सुनता है वही तेरे लोगों तक कहता है, क्योंकि वो सत्य का आत्मा है प्रभु, और वो सत्य का आत्मा प्रभु सत्य की बातों को प्रभु तेरे लोगों पर प्रकट करे तेरे वचन के द्वारा प्रभु जी। होने दीजिए परमेश्वर प्रभु वचन पर विश्वास करने वाले और वचन के अनुसार प्रार्थना करने वाले तेरे बेटे और बेटियाँ होने पाए मेरे खुदावंद। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, तेरा दूसरा आगमन बहुत ज्यादा निकट है परमेश्वर। हम प्रार्थना करते हैं कि पृथ्वी पर प्रभु तेरा राज्य स्थापित होने पाए पिता परमेश्वर। प्रभु तेरा आना जब निकट है तो हर एक जन प्रार्थना में लौलीन रहे मेरे प्रभु, प्रार्थना में प्रभु वो तेरे आगमन के लिए प्रभु प्रार्थना कर सके प्यारे परमेश्वर पिता। हर एक व्यक्ति को प्रभु तूने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है प्रभु, जो तेरे नाम पर विश्वास करते हैं वो प्रार्थना में लगे रहे पिता प्रभु। सच में मेरे पिता वो जागते रहे और प्रार्थना करते रहे, तेरा वचन कहता है परमेश्वर प्रभु जी। इस समय प्रभु बहुत से लोग प्रभु जो संकट में है, परेशानियों में है मेरे प्रभु जी, उनके लाइफ में नाना प्रकार की प्रॉब्लम्स है मेरे परमेश्वर पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ उन प्रॉब्लम से उन्हें बाहर निकाले और उन्हें मजबूत करें प्रभु, उन्हें परिपक्व करें मेरे खुदावंद यीशु। प्रार्थना है प्रभु इस समय मेरे, मेरे प्रभु जितने लोग तुझे जान रहे हैं पिता, या फिर वो फर्स्ट टाइम प्रभु तुझे जान रहे मेरे खुदावंद प्रभु, अपने आत्मा के द्वारा अपने आप को प्रभु उन लोगों पर प्रकट कर पिता। और प्रार्थना है प्रभु तेरा सुसमाचार प्रभु दुनिया की छोर तक प्रभु फैलने पाए पिता परमेश्वर प्रभु। हर एक जुबान अंगीकार करे और हर एक घुटना टिके परमेश्वर पिता। मेरे खुदावंद कोई भी यीशु नाम से वंचित ना रहे प्रभु, कि कोई भी ऐसा जन ना हो प्रभु जो तेरे नाम को ना सुने प्रभु जी, वरन हर एक जन प्रभु यीशु के नाम को सुने, उस गुड न्यूज को सुने जो गुड न्यूज देने के लिए प्रभु तू आया प्रभु, और अब दोबारा परमेश्वर तू अपने लोगों को लेने के लिए आने वाला है परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आज प्रभु जितने लोग अंधकार में है प्रभु यीशु मसीह, उस अंधकार के कारण प्रभु तेरा समाचार प्रभु उनके पास नहीं पहुंचा है, तो प्रभु आज वो अंधकार की बातों को हम यीशु के नाम से रद्द करते हैं पिता, और परमेश्वर प्रभु अंधकार की बातें हट जाए और तेरी रोशनी उनके जीवन में आए परमेश्वर पिता, क्योंकि प्रभु अंधकार में प्रभु तेरी ज्योति उदय होती है पिता, और प्रभु वो लोग प्रकाशमान होने पाए पिता जो आज अंधकार में है मेरे प्रभु जी। खुदा मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु विशेष रूप से प्रभु जितनी समस्याओं से तेरे लोग आज घिरे हैं, वो निराश है, वो दुखी है, वो हताश है, परेशान है प्रभु जी, खुदा उन बातों से छुटकारा दे प्रभु जी। और आज जितने लोग प्रभु बीमारी की अवस्था में है प्रभु, और वो तेरे लिए इस्तेमाल होना चाहते हैं प्रभु, आपसे प्रार्थना है उनके शरीर को हष्ट पुष्ट कर ताकि उनका शरीर तेरे राज्य के लिए इस्तेमाल हो सके पिता। हर एक बीमारी यीशु मसीह नासरी के नाम से प्रभु हम आज्ञा देते हैं इनके शरीरों को छोड़कर जाए यीशु नासरी के नाम से प्रभु। उन बीमारियों के ऊपर हम अब प्रभुता करते प्रभु, क्योंकि प्रभुता तूने प्रभु हम सबको दी है, अधिकार तूने दिया है प्रभु, उस अधिकार को इस्तेमाल करते हुए परमेश्वर पिता हम उन बीमारियों को, उन रोगों को, उन दर्द को प्रभु आज्ञा देते हैं। जिस समय प्रभु प्रभु तेरे लोग जूझ रहे हैं मेरे प्रभु यीशु के नाम से, वो पूर्ण शिफा को पाए परमेश्वर और तेरे राज्य को बढ़ा सके मेरे खुदा। धन्यवाद करते प्रभु इस समय मेरे पिता जितने लोग प्रभु यीशु मसीह प्रभु आज प्रभु कर्जे में है, फाइनेंशियल प्रॉब्लमों में है पिता, आप उन्हें छुटकारा दे मेरे खुदा। जितने लोग प्रभु दुष्ट ने प्रभु उन्हें एडिक्शन में और नाना प्रकार के गलत कामों में इन्वॉल्व किया है प्रभु, उन्हें आप खींच लाइए परमेश्वर पिता, उस गलत और बुरी लतों से खींच लाइए परमेश्वर पिता, और प्रभु तेरे नाम को जानकर वो आगे बढ़ सके मेरे खुदावंद यीशु मसीह। प्रार्थना है प्रभु छोटे से लेकर बड़े तक जितने लोगों तक प्रभु तेरा नाम पहुंचा है उनके द्वारा और लोगों तक तेरा नाम पहुंचे परमेश्वर पिता, और तेरा राज्य प्रभु इस पृथ्वी पर स्थापित होने पाए प्रभु यीशु। जितने भाई बहन सुबह से लेकर शाम तक प्रभु पिता यहाँ prayer center में कॉल करके अपनी विनतियों को, अपने हालातों को, अपने घरेलू मुद्दों को, अपने स्वास्थ्य को लेकर, अपने परिवार, अपने बच्चों को लेकर विनती निवेदनों को भेजते हैं पिता यीशु मसीह आपका धन्यवाद। आप उन्हें जानते हैं और आप उनकी सुधि लेते हैं परमेश्वर पिता। आपका वचन कहता है मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा और कभी नहीं त्यागूंगा प्रभु। सच में ये वायदा और ये बहुत बड़ी आशा प्रभु तूने अपने लोगों के लिए दी है पिता कि तू उन्हें कभी नहीं छोड़ेगा और कभी नहीं त्यागेगा परमेश्वर प्रभु। आज से प्रभु इनके परिवार के हालात बदल जाएं यीशु नासरी के नाम से प्रभु। इनके हर एक परिस्थितियाँ बदल जाएं यीशु नासरी के नाम से। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आज हम सब ने मिलकर तेरे लोगों के लिए मांगा है और प्रभु विशेषकर तेरे राज्य के लिए तेरे लोग तैयार हो सके पिता। धन्यवाद करते प्रभु, जितने भाई बहन प्रभु Instagram में, फेसबुक में, टेलीग्राम में प्रभु अपनी विनतियों को भेजते हैं पिता, धन्यवाद, आप उनकी सुधि लेते हैं पिता और उनके प्रार्थना का उत्तर देते हैं। जितने लोग प्रभु यूट्यूब कमेंट्स में अपनी प्रार्थनाओं को आज भेजा है यीशु नासरी के नाम से प्रभु उनके जीवन में कार्य होने पाए पिता। धन्यवाद करते, यूं ही तेरा राज्य बढ़ता जाए और तेरा आना जब निकट है तो तेरे लोग भी प्रभु वचन प्रार्थना में लौलीन रहने पाए पिता परमेश्वर, संगति करने में पिता वो एक साथ होने पाए पिता। और प्रभु सच में प्रभु जो होना है प्रभु उसके लिए प्रभु हर एक को प्रभु मजबूत हृदय दे परमेश्वर पिता, जो वचन है उसके ऊपर वो खड़े हो सके पिता, ताकि कोई भी प्रभु इनकी नींव को हिला ना सके, कोई परेशानी, कोई भी दुख, कोई भी बीमारी, कोई भी रुकावटें प्रभु आपके लोगों को हिला ना सके। प्रभु धन्यवाद करते प्रभु, सब कुछ हम आपके हाथों में सौंपते हैं। आगे प्रभु जब हम आपके वचन से और सीखते हैं तो अपने लोगों को और तैयार करे परमेश्वर, अपने प्रकाशनों को प्रभु अपने लोगों पर रिवील करे मेरे खुदा। धन्यवाद करते हैं सारी बातों में पिता आपके नाम को आदर, महिमा और जलाल देते हैं। प्रार्थना यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।